आज हम लोग इस वीडियो के माधिन से बात करेंगे प्राइम के हेल्थ केर से संबंदित CMS ED कोर्स के बारे में जिसको करने के बाद आप अपने कुछ करक्लीने यानी प्राइम बेर चिकिस सके अंदर खोल सकते हैं आईए विस्तार में जानते हैं लगवग 1980 के तशक में WHO ने एक मीटिंग और्गनाईस की जिसमें सभी देशों के हेल्थ मिनिस्टर को बुलाया गया इस मीटिंग का में पॉइंट ये था कि MBBS बनाने के प्रोसेस में बहुत समय लगता है बहुत खर्चा होता है और बहुत दोग इसे कर भी नहीं पाते चुकि डॉक्तर की कमी होने के कारण जो लोग डॉक्तर के पास काम कर रहे होते हैं वे कुछ ही समय में खुद का क्लीनिक खोल कर बैठ जाते हैं उन्हें जादा कुछ पता भी नहीं होता इसी वज़े से मेडिकल इमर्जन्सी की सिथी आ जाती है इस मीटिंग में इनी सब बातों का ध्यान लगते हुए CMS ED को बनाया गया है इस कोर्स का में मकसद ये है कि इस कोर्स को करने के पाद आपको इतनी नौलिज हो जाएगी कि आप अपने खुद का क्लीनिक खोल सकें इतना तो कम सकम बताई होना चाहिए कि मरीज को किस समय क्या आवशकता है और फर्स टेट यानि प्रायम दे उच्चार कब और क्या देना है और आगे डॉक्टर को क्या रिफर करना है अब आप समझ ही गया होंगे कि इस कोर्स की आवशकता क्यों पड़ी इस कोर्स को ओनरेबर सुपरीम कोर्ट ने भी वैलिड किया है आज हमारे देश में लाखों लोग अनुभव के आधार पर क्लीनिक चला रहे हैं जिनमें से बहुतों के पास डिगरी भी नहीं है ऐसे लोगों के उपर 24 गंटे तलवार लटकती रहती है वैसे डॉक्टर ये सूडेंट जो खुद का क्लीनिक खोलना चाते हैं वैं हिंदू चिक्ट सक्त एक तकनीकी महाविद्याले द्वारा ओनलेने क्लास्रूम ट्रेनिंग के माध्यम से प्रशीशन प्राफ्ट करके कानोरी रूप से क्लीनिक चला सकते हैं यहां मैंत्वकूर बात यह है कि मरीज जो सरकारी नौकरी में हैं तथा आप से इलाज करा रहे हों उनको CSS Act के CSS Leave Rules Chapter 1-19 के अंतरगत अपने मरीजों को Certificate के साथ Letter Hand भी इशू कर सकते हैं अनुभव के आधार पर जो लोग पहरे से क्लीनिक चला रहे हैं उनके लिए संभव नहीं हैं कि वे अपनी क्लीनिक बंद करके regular course कर सकें वैसे लोग के लिए online माध्यम यानि mobile के माध्यम से भी training ली जा सकती है और बिना किसी चिंदा के वे अपनी medical practice पूरी कर सकते हैं एड्मिशन से सम्मंदित जानकारी जानने के लिए 8595-132-436 पर call करें या whatsapp करें या www.httm.in पर visit करें